खिसान भाईयों, नमस्कार, महिने मानुश्य मिस्टरा, मुल्टिप्लार कमप्टी के यूटूब चैनल के माध्यों से, आज मैं आप सभी के बीच में, केले की खिती कैसे करें, उसके लिए उप्युक्त जलवायों कैसी होनी चाहिए, उसकी भूम की तैयारी कैसे करें, कौन सी किसमें आप लगाएं, रोक की रोक ठाम कैसे करें, और पैदावार क्या होती है, उसके मार्केट की प्राइज़स क्या होते हैं, उससे लाभ क्या है, इन सभी जानकारी मैं step by step दोगा. किसान भाइएं, सबसे पहले में आपको बता दूँ, कि हमारे पास G9, टीश्यू कल्सर के केले के उन्नत किस्म है, इसके टीश्यू कल्सर के पौधे हमारे पास उपलब्ध हैं, आप इसके पौधों के लिए आप संपर कर सकते हैं, और हमारे पास इसके दवाईया हैं, जिसस ईपको को यह फुबिखा कर सेखंद में किसां और सबाट करें जो नए किसान है जो हमाई चैनल को पहले बार देख रहे हैं तिस सबसक्राइब करें और विजर आइकन को में करें वीजियो अप पहुँचें और जिस्ते कि आपको ज़दा ज़दा खेती संबंदि जो भी जानकारी है उसका लाम मिल सके अब आप बात करेंगे कि केले खेती कैसे करते हैं ये इससे क्या फादे हैं सबसे पहले किसान भायों केले की खेती दुनिया भर के एक महतुर्फून फसल है भारत में केले की फसल लगभग 4.9 लाख हेक्टेर में की जाती है जिससे 180 लाख टन उत्पादन प्राप्त होता है भारत में महराष्ट राज सबसे अधी केले का उत्पादन करता है इसके स्वाद, पोशक्तत और चिकित्सक गुणों के कारण ये लगभग पूरे वर्स उपलब्द रहता है ये सभी वर्गों के लोगों का पसंदीदा फल है या कार्बो हाइडरेट और विटामिन विसेज कर विटामिन B का उच्छ सोथ है केला दिल की बिमारियों के लिए काफी अच्छा काम करता है केला दिल की बिमारियों के खत्री को कम करने में भी सहायक है किसान भायों इसके अलावा गठिया, उच्छ रप्ता, चाप, अलसर, गेश्टो इंटर्स राइटिस और किड्नी के विकारों से संबंधित रोगियों के लिए इसकी सिफारिस की जाती है किसान भायों केले से विबिने तरह के उतपाद जैसे चिपस, केला प्यूरी, जैम, जैली, जूस आज़ि बनाये जाते हैं किसान भायों भारत केला उतपादन में पहले अस्थान पर और फलों के छेत्र में तीसरे नंबर पर है यद उत्पादक बंधु केले की बागवानी बैग्यानिक तक्मिक से करें तो इसकी फसल से अधिक्तम उपचप्राप्त की जा सकती है इस लेख में इस बीडो के माध्धम से बागान भायों के लेख केले की उन्नत खेती कैसे करें उसकी हम पूरी जानकारी दे रहे हैं किसान भायों इसके लिए उप्यक्त जलवाय को इसी होने चाहिए अब हम इसके बारे में आईए जानते हैं केले के उत्पादन के लिए उष्ण तथा आध्र जलवायू उप्युक्त होती है जहां पर तापक्रम 20 से 35 डिग्री 70 ग्रेट के मध्ध रहता है वहाँ पर केले की खेती अच्छी तरह से की जा सकती है वार्षिक वर्षा 150 से 200 सिंटे मीटर समान रोप से बित्रिध होने चाहिए सीथ एवं शुस्क जलवायू में भी इसका उत्पादन होता है परन्तु पाले और गर्म की हवाओं से केले की फसल को काफी शत्य होती है और इसरे बचनी के लिए हम आपको हम हमारी जी ट्रिक्टमेंट्स जीसे हम मुल्टिपलाइक वीध करते है उसका उपयोग करते है किसान भायों इसके लिए उप्योग जमीन कैसी होने चाहिए आई अब उसके बारे में जानते हैं किसान भायों केले की बागवानी के लिए बलूई से मट्यार दोमट भूमी उप्युक्त होती हैं जिसका पीशमाल 6.5 से 7.5 और उचित जलवायों का निकास जल का निकास होना चाहिए आवश्यक है केले की खेती अधिक अमली एवं शारी भूम में नहीं की जा सकती भूम का जलस्तर कम से कम साथ से 8 फिट नीचे होना चाहिए किसान भायों अब हम बात करेंगे G9 टीशू कल्चर जो मनने आपको बताया कि जो हम पौधे आपको देंगे उसकी क्या बिस्ष्टाएं हैं उसके रुपाई से क्या लाब मिलने वाले हैं और दूसरी जो टीशू कल्चर के पौधे होते हैं उनसे भी क्या लाब होते हैं इ एक समान बढ़त तथा अधिक उत्पादन देते हैं नमबर चार कम से कम समय में फसल की परपकोता जिससे भारत जैसे कम धूमी सामित वाले देश में जमीन का अधिकतम उपयोग संभव है नमबर पांच वर्स भर रुपाई संभव है क्योंकि बिक्सित छोटे वर्स इसके बाद इसका रुपाई का समय क्या होता है किसान भाईयों आये जानते हैं जैसे कि आप वीडियो के मादम सुरुआ से देख रहे हैं जो भी आपको ये केले की फसल देख रहे हैं इसमें सभी फसले जो है मल्टिप्राइस विच्छे की गई है जिससे कि ये 50% औरगेन है 50% केमकल से हैं इसमें 100% केमकल का उपयोग नहीं हुआ है इस कारण से इस फसल में कोई भी रोग नहीं है कोई भी समस्या नहीं है और ये फसल बहुत ही अच्छा उत्पादन देने योग बन जाती है जैसा कि आपने अभी आप और आगिस वीडियों देखेंगे जिसमें से कुछ फसलों के जो वीडियों है जिसमें मल्डिप्लार तक्निक इस्तेमाल हुआ है उसके उत्पादन किस तरह से मिले हुए हैं हम देखेंगे इस वीडियों के माद्धिम से किसान भाईयों अब हम बात करेंगे रोपाई का समय तो 15 जून से 15 जुलाई के रोपन के कभा जाता है जैसे कि दिसमबर और जन्री का महिना जो होता है उसमें तेम्परिचर बहुत ही कम रहता है उसमें 20 से कम रहता है ज्याद तर.. और 20 की नीचे केले की फसल नहीं लगा जाती! सल जाती.. मेहरा है किसान भायों हम बात करेंगे रोपन का तरीका सबसे बहुत महत्फून जानकारी है किसान भाईयों आए देखते हैं रोपल का तरीका देखें तो ब्योसाई केला उत्पादक फसल की रोपाई एक पॉइंट पांच मीटर बाई एक पांच मीटर अगर इस आप से पौधा लगाते हैं तो एक एकर में 1770 पौधे लगते हैं पर उच्य घनत के साथ करते हैं लेकिन पौधी का विकास तथा उपज सूरी की रोशनी के लिए प्रति अस्पर्धा की वज़ा से कमजोर हो जाते हैं इस समस्या के समधान के लिए एक कृष्य अंसंधान संस्थान के सोध के अंसार 1.82 बाई 1.52 मीटर के हिसाब से अगर आप पौधा लगाते हैं जैसे 1.82 पौधि से पौधिक दूरी और 1.52 मीटर लाइन से लाइन दूरी अगर आप पौधिक लगाते हैं तो इस तरह से एक एकर में 1422 पौधिक लगते हैं कि अंतरा इस तरह से आप करेंगे तो बहुत अच्छा आपको पौधा लगाने का दिखता है दूसी चीजे है किसान भायों पंतियों की जो दिशा होती है वो उत्तर से दच्छन रखते हुए तथा पंक्तियों के बीच 1.82 मीटर का बड़ा अंतर रखते हुए इस तरह से पौधे लगाएं और जैसे कि पौधों की पौधों की तरी मैंने बताया 1.82 मीटर तो इस तरह से आप पौधे का रोपड करके बहुत अच्छा उत्तपादन ले सकते हैं किसान भायों इस तरह से आप पौधे लगाएंगे तो एक एकड में 1422 पौधे लगभग लगते हैं उत्तर भारत में जहां आदरता बहुत अधिक है और तापमान 5-60 टिगरी से तक गिर जाता है रोपाई का अंतराल 2.1 बाई 1.5 मीटर रखेंगे तो इस तरह से 1279 पौधे प्रति एकड में लग जाएंगे किसान भाईयों अब हम बात करेंगे सिचाई प्रभंदन की तो किसान भाईयों केला पानी से प्यार करने वाला एक पौधा है अधिक्तम उत्पादन ले के लिए पानी के एक बड़ी मात्रा की आउशकता मांगता है लेकिन केले की जड़े पानी खीचने के मामले में कमजूर होती है अता भारती प्रशितियों में केले की उत्पादन में दक्ष सिचाई प्रणाली जैसे डिप सिचाई की मदद ली जानी चाहिए केले की पूर्ण वर्धित जान या पौधी की प्रत दिन 12-15 लीटर पानी की आउशकता होती है इस प्रकार केले में पानी की आउशकता प्रति पौधा प्रति वर्स लगभग 1800-2000 लीटर तक की होती है किसान भायों, डिप सिचाई एवं मल्चिंग तकनीक से जल के उपयोग की दक्षता में बेहतरी की रिपोर्ट है डिप के जर्ये जल की 56% पचत और उत्पादन में 23-32% प्रिद्ध होती है पौधों की सिचाई रोपने के तुरंद बात करें परियाप्त पानी दें एवं खेत के शमता बनाए रखें आशकता से अधिक सिचाई से मिट्टी के छिद्रों से हवा निकल जाएगी फलसरूप जड़के हिस्सों में और रोध उत्पनिक से पौधे की अस्थापना और विकास तोहवित होंगे इसलिए केले में उचित सिचाई प्रवंधन के लिए डिप पध्यत अनिमार है किशान भाईयों पलावर मल्चिंग मल्चिंग अपनाना मल्चिंग भित का अपनाना बहुत जरूरी है जैसा कि आप देख रहे हैं केले की जो फसल की गई है इसमें मल्टिप्लार तक्निक का इस्तेमाल हुआ है जैसा कि मैंने आपको सुरूर में बताया है कि अभी आप सुरूर से जितनी में फसले देखेंगे सब में मल्टिप्लार तक्निक का इस्तेमाल हुआ है किसान भाईयों अब हम बात करेंगे मल्चिंगे तो मल्चिंग केले के थालों पर पुराल गन्य की पत्ती अत्वा पॉलिथीन आदी के बिछा देने से नमी सुरचित रहती है और उसी चाई की मात्रा भी आदी रह जाती है साथ ही फलोत पादन एवं गुलवत्ता में ब्रिद्ध होती है इसके अत्रिक इससे सर्दियों में भूमिका तापमान बर जाता है तथा गर्मियों में तापमान कम हो जाता है इसके अत्रिक्त पानी का बहाव कम होना, मिर्दा अपर्दन कम होना, अत्रिक्त कार्वनिक पदार्थों का भूम में मिलना तथा भूम की उर्वर्षक्ति में सुधार आदमें लाव होते हैं किसान भायों अब हम बात करेंगे अंतरवर्टी फसलों की किसान भायों केले की जड़ प्रणाली सतही है जो बीच की फसल की खेती तथा उपयोग से आसानी से शतिगर्ष्ट हो जाती है किसान भायों जो अवांचनी है नहीं है इसे हम इग्णॉर नहीं कर सकते लेकिन कम आवधिकी फसलें 45-60 दिन वाली फसलें जैसे लोबिया, मूंग, मूली, गोभी, धन्या इत्याज फसलों को लिया जा सकता है ककडी परिवार की फसलों से बचा जाना चाहिए क्योंकि इसमें वारस होते हैं किसान भाईयों कुछ रोग ऐसे होते हैं जिनको हम जिनसे अपनी फसल को बचाना बहुत जरूरी है केले की फसल में कई रोग, कवक, एवं विशानू के द्वारा लगते हैं जैसे फर्ण चित्ती या लीफ, स्पॉर्ट, गुच्छा, शीर्स या बंची टॉप, इंद्रकनोस और तना गलर, हर्ट रॉट आधि लगते हैं इनसे बचाओ के लिए हम मल्टिप्लाइबित का उप्योग करते हैं कीट के लिए बात करें तो कीट में कई कीट लगते हैं जैसे केले के पत्ती, बीटिल, तना बीटिल आधि लगते हैं इसके लिए भी हम मल्टिप्लाइबित का उप्योग करते हैं फल की कटाई की बात करें इसलिए 28-30 मेहनों की अवध में तीन फसलों की कटाई संभव हैं यानि एक मुख्य फसल के फसल एवं दो रेटून फसलें किसान भाईयों पैदावार की बात करें तो ड्रिप सिचाई के साथ फर्टिगेशन के तहट यद उत्परोग्त वैज्ञानिक तकनीक से मल्टिप्लाइबित के साथ केले की बागवानी की जाए तो 40-50 तन पैदावार टीसु कल्चर से जो G9 बैराइटी मैंने बताया उसकी मर्स से हम उत्पादन ले सकते हैं यदि सफल का अच्छा प्रबंधन किया जाए तो रेट्विन फसल में भी समान पैदावार ली जा सकती है किसान भाईयों मेरे हिसाब से दी गई ये केले की फसल मर्टिप्लाइबित से की गई फसले है इसमें कुछ किसमें जीन आयन की टीसू कल्चर की भी फसले है जिसको हमने मर्टिप्लाइब तकनीक से करके बहुत अच्छा उत्पादन लिया है एक-एक कुछों से हमने 70 किलो तक का उत्पादन लिया है तो 500 gram multiplier 7 दिन के अंतर पर दें, प्रति एकड़ के हिसाब से जब तक आपकी फसल है, और spray में आपको 7 से 8 से 10 दिन के अंतर पर आपको spray करना है, जो multiplier all clear इस पर पर नारा अस्तर का, doses map को भी description से दे दूँगा, आप से check करके इसको spray करें, और अधिक उत्पादन के लिए जमीन से ज़्यादा उप्योग करें, किसान भायों जो रोग आते हैं, फंगर स्वाज मत्या आती हैं, उक्टा रोग आते हैं, इसके लिए हम किसान भायों, फंगी साइड में trichoderma virid या tolerance का उप्योग, 200 लिटर पानिक साथ घोल करके, multiply टेकनिक साथ घोल करके, जमीन से देते हैं, आप जैसा की फसल देख रहे हैं, इस फसल में multiply टेकनिक का इस्तेमाल शुरुवाद से किया गया है, फसल की growth बहुत ही अच्छी है, फसल की quality बहुत अच्छी है, और इसमें जो क किसान भाई, multiply उप्योग कर रहे हैं, उनके उत्पादन में कम से कम 50% का अंतर आता है, कहीं कहीं किसान भाई, उन्हें जो है, दोगना उत्पादन का अंतर देखा है, मतलब जो किसान भाई, 30 किलो, 40 किलो का उत्पादन लेते हैं, वहीं multiply टकनिक का इस्तेमाल करके, एक एक गुच्छे से 70 कलो तक का उत्पादन लेते हैं तो किसान भाईयों आप अब निश्चित करिए कि आपको मल्टिप्लार तक्निक का इस्तिमाल करना है या नहीं करना है किसान भाईयों आप जैसे वीडियो के मादध्यम से देखी रहे हैं किसान भाईयों मैं उमीद करता हूँ कि आप इस वीडियो के द्वारा दी गई जहनकारी से बहुत अच्छा लाव लेने वाले हैं और अपनी फसल में ज़्यादा उत्पादन लेने वाले हैं किसान भाईयों मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि अगर आप इस पद्धियत को अपनाते हैं तो बहुत अच्छा उत्पादन लेंगे और काफी अच्छा आपको इसका लाव मिलेगा किसान भाईयों सबसे जरूज बात है किसान में स्चेडियोल की तो कौन सी खात कब पढ़नी है कब सचाई करना है कब कौन सी दवास परे करनी है इन सभी चीजों के जानकारी आप दिये गए नंबर से संपर कर सके ले सकते हैं रही पौधे की बात तो G9 TCU कर्चर के पौधे भी हम देते हैं उसे भी आपने यहां मंगवा सकते हैं किसान भाईयों इसी के साथ महिमान शुमिस्तरा फिर से नए जानकार साथ नए तकनीक के साथ एक नए वीडियो के साथ आऊंगा तब तक के लिए जय हिंद जय भारत